नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। पैसा रखने के लिए खरीद लो अब तिजोरी। सौ वर्षों बाद एक जनवरी को कालसर्प योग, पाँच राशियों की लगेगी लॉटरी। दोस्तों, जन्म कुंडली को हमारे जीवन का आईना कहा जाता है। ऐसा कहते हैं कि हमारे भविष्य या भूतकाल में जो कुछ भी हुआ या होने वाला होता है, उसका पता जन्म कुंडली से लगाया जा सकता है। जन्म कुंडली के द्वारा भविष्य की संभावनाओं के बारे में तो पता लगाया जा ही सकता है। साथ ही साथ कुंडली में ग्रहों की स्थिति के अनुसार ग्रह दोष के बारे में भी पता चलता है। इन्हीं दोषों में से एक है कालसर्प दोष या फिर कहें कालसर्प योग। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक जनवरी को सुबह साढ़े आठ बजे कालसर्प योग बनने जा रहा है। और दोस्तों, इस योग के कारण पाँच ऐसी राशियाँ हैं जिन राशि वाले लोगों के जीवन में अब बहुत कुछ बदल सकता है। जी हाँ दोस्तों, इनकी किस्मत अब चमकने वाली है। इनके लिए धन की प्राप्ति के विशेष योग बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, एक जनवरी साल का पहला दिन भी है और नए साल की शुरुआत भी हो रही है, और वो भी शनिवार के दिन से। और दोस्तों, एक जनवरी को कालसर्प योग का बनना विशेष तौर पर इन राशि वाले लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी रहने वाला है। दोस्तों, इन राशि वाले लोगों के ऊपर अब भगवान शनिदेव की असीम कृपा दृष्टि अब रहने वाली है और भगवान शनिदेव की कृपा दृष्टि से अब ये लोग अपने जीवन में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने वाले हैं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको इन्हीं राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस महा संयोग के बनने से इन राशि वाले लोगों को अब लाभ की स्थितियाँ प्राप्त होंगी। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग बनते दिखाई देंगे। एक जनवरी का दिन नए साल की शुरुआत और कालसर्प योग का बनना एक अद्भुत शुभ योग बन रहा है, जिसके कारण इन लोगों के लिए एक जनवरी के दिन कालसर्प योग के बनने से बहुत ही लाभकारी रहने वाला है। धन से जुड़े मामले सॉल्व होंगे, बिजनेस व्यापार में इन्हें लाभ होगा। भगवान शनिदेव की असीम कृपा दृष्टि इन्हें प्राप्त होने वाली है। दोस्तों, बता दें कि एक जनवरी के दिन कालसर्प योग का बनना इनके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। भगवान शनिदेव अब इनके जीवन में सफलता ही सफलता दिलाने वाले हैं। तो दोस्तों, बता दें कि इस लिस्ट में सबसे पहली जो राशि का नाम आता है दोस्तों, बता दें वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों, एक जनवरी को कालसर्प योग का बनना आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा। बिजनेस व्यापार में तेजी आएगी, दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, अनेक प्रकार से खुशियाँ प्राप्त होंगी। भगवान शनिदेव की कृपा से अब सारे बिगड़े काम बनते चले जाएँगे।
नौकरी में प्रमोशन और पद प्रतिष्ठा मान सम्मान की प्राप्ति होगी। नए लोगों से मुलाकातें होंगी, जो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। बिज़नेस व्यापार में वृद्धि होगी। आप धन निवेश करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। बता दें कि कई प्रकार की योजनाओं की शुरुआत भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपकी पूरी होगी। दोस्तों, एक जनवरी भगवान शनिदेव के दिन यानी पड़ रहा है और काल सर्प योग भी बन रहा है, इसलिए भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपके जीवन में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होगी। भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा। साथ ही साथ तमाम रुके हुए कार्य भी पूरे होंगे। पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। वैवाहिक जीवन में काफ़ी सुखमय जीवन व्यतीत होगा। पति पत्नी के बीच संबंध अच्छे होंगे। संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। अनेक प्रकार के लोगों से मुलाकातें होंगी। मान सम्मानी लोगों का आपके घर में आना जाना होगा। साथ ही बता दें दोस्तों कि अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। भगवान शनिदेव की कृपा से विशेष लाभ होगा। अनेक प्रकार के धन संबंधित योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं। घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। घर में शादी विवाह का आयोजन होगा, शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। दोस्तों बता दें कि कई प्रकार के शुभ मंगल कार्य योजनाएँ होंगी। साथ ही साथ बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा। जीवन में चली आ रही परेशानियाँ अब आपकी खत्म होगी। अनेक प्रकार के धन के स्रोत बनते नज़र आएँगे। बैंकिंग के क्षेत्र से आपका लोन वगैरह भी मंजूर हो सकता है। धन से जुड़ा मामला सॉल्व होगा। साथ ही पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपका फोकस बना रहेगा। घूमते फिरते नज़र आएँगे। दूर दराज की यात्राएँ कर सकते हैं। इसमें आप की जो इच्छाएँ हैं वो पूरी होंगी। नए गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे। नए घर के सपना देख रहे थे तो नए घर की खरीदारी कर सकते हैं। दोस्तों, इस समय अनसुलझे मसले भी सुलझेंगे। अब जो अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्तों, बता दे वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी। भगवान शनिदेव की कृपा से आपको एक जनवरी को इस बन रहे काल सर्प योग से कई प्रकार के लाभ होंगे। दोस्तों, बता दें कि नए साल के पहले दिन एक जनवरी को सौ वर्षों बाद ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है। दोस्तों, बता दें कि सौ वर्षों के बाद ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग बनने से विशेष तौर पर इस दिन का महत्व और भी ज़्यादा है। और दोस्तों, काल सर्प योग इनके लिए बहुत ही लकी रहने वाला है। दोस्तों, बिज़नेस व्यापार में तेज़ी आएगी, कई प्रकार के धन से जुड़े मामले सॉल्व होंगे। इसलिए तो कहा है दोस्तों कि पैसा रखने के लिए खरीद लो अब तिजोरी। सौ वर्षों बाद एक जनवरी को काल सर्प योग, ये पाँच राशियों की लगेगी लॉटरी। दोस्तों, लॉटरी सट्टा में इनको लाभ होगा, उनमें से एक राशि यानी कि मकर राशि भी है। तो मकर राशि के को लॉटरी सट्टा में भाग जाएँगे तो लाभ होगा, इनकम आय में वृद्धि होगी, अनेक प्रकार के धन के स्रोत बनते नज़र आएँगे। शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में भी आपको लाभ हो सकता है। साथ ही साथ इनकम आय में ज़बरदस्त वृद्धि देखने को मिलेगी। अब जो अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों, बता दे वो है मीन राशि। मीन राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी, अनेक प्रकार के धन के स्रोत बनते नज़र आएँगे। तमाम रुके हुए पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। साथ ही पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में फोकस बना रहेगा। साझेदारी में बिज़नेस व्यापार करते हैं तो लाभ होगा। इनकम आय में पहले से कहीं ज़्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी।
इनका माह में ज़बरदस्त आपको तोहफा मिल सकता है। कुछ अनेक प्रकार की योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं। आपके द्वारा लिया गया निर्णय काफ़ी सराहनीय होगा। आप जो भी काम करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, शत प्रतिशत आपको सफलता मिलेगी। बता दें कि इस समय आपका भाग्य उदय होगा। भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा। अनचाहे मसले भी सुलझेंगे। नौकरी में प्रमोशन और पदोन्नत के साथ साथ कई प्रकार की योजनाओं की शुरुआत करेंगे। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है दोस्तों, बता दे अंतिम वो है यहाँ पर मेष राशि। मेष राशि की जात को बता दें कि एक जनवरी को कालसर्प योग बनने जा रहा है, जिसका सीधा सीधा लाभ आपको मिलेगा। भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपको अनेक प्रकार के धन के स्रोत मिलेंगे और साथ ही साथ पुराने पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। बैंकिंग के क्षेत्र से लाभ होगा, साझेदारी में बिज़नेस व्यापार में लाभ होगा। घर परिवार में सुखमय जीवन बिताएँगे, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ बरसेंगी और संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी, नज़दीकियाँ बढ़ेंगी, कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे। नए साल में कुछ निश्चित तौर पे आप ज़रूरी चीज़ों की खरीदारी भी कर सकते हैं। और दोस्तों बता दें कि आप लोगों के लिए विशेष तौर पर कई प्रकार के शुभ योग बनने से लाभ ही लाभ देखने को मिलेगा। घर परिवार के लिए सुखमय जीवन बिताने का मौका मिलेगा। घर में कोई उत्सव और प्रोग्राम हो सकता है। साथ ही इस समय आप साझेदारी वाले बिज़नेस व्यापार में जो लोग जुड़े हुए हैं, उनके लिए भी अच्छा रहेगा। धन संपत्ति अर्जित करेंगे। नए गाड़ी वाहन के सुख के साथ साथ नए चीज़ों की खरीदारी करेंगे। दोस्तों बता दें कि इसमें सुख संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। धन खर्चों में थोड़ी कमी लाएँ तो ज़्यादा बेहतर होगा। हालाँकि इसमें किसी को गिफ्ट और उपहार देते नज़र आएँगे और किसी की मदद भी कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। राजनीतिक क्षेत्र में भी आप जुड़ाव लगाव रख सकते हैं। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो इन राशि वाली जातियों के लिए भगवान शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। जी हाँ दोस्तों, इसलिए तो कहा है दोस्तों कि पैसा रखने के लिए खरीद लो अब तिजोरी। सौ वर्षों बाद एक जनवरी को कालसर्प योग, ये पाँच राशियों की लगेगी लॉटरी। तो दोस्तों, लॉटरी सट्टा में इन्हें ज़बरदस्त लाभ होगा इन पाँच राशियों को, इनका माह में वृद्धि होगी। दोस्तों, कमेंट में ज़रूर लिखेगा जय शनिदेव। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय शनिदेव।